Hello good morning and welcome back friends, आप देख रहे हैं Pacer Education YouTube channel. आज की इस वीडियो में बात करेंगे 5 October से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर बनती हैं सारे इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे। साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सो पूरे लेसन को ध्यान से और लास्ट तक आप जरूर देखिएगा। इसकी पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में से। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे जो लास्ट वीडियो की क्विज थी आपके लिए। क्वेश्चन था कि बीते दिनों चर्चा में रही उमनगोट जल विद्युत परियोजना किस राज्य से संबंधित है? तो ये स्थित है मेघालय के अंदर। जो उमनगोट जल विद्युत परियोजना है मेघालय में स्थित है, इतना आपको ध्यान में रखना है। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पर आज की करंट अफेयर की। देखिए, पहला अपडेट आपके सामने है, खादी और ग्रामोद्योग आयोग जो KVIC है, इसने लेह में दुनिया के सबसे बड़े राष्ट्रीय ध्वज का उद्घाटन किया है, जिसकी लंबाई कितनी है? यहाँ पर देखिएगा, ये लंबाई पूछा जा रहा है, इस ध्वज की लंबाई कितनी है? तो करेक्ट आंसर होगा 225 फीट इसकी लंबाई यानी कि लेंथ है। थोड़ा इसके बारे में डिटेल्स में जरूर जानेंगे हम। देखिए, यहाँ पर जो राज्यपाल है, यहाँ के उपराज्यपाल है यहाँ के लद्दाख के, ठीक है, जिनका नाम है आर के माथुर, इन्होंने हाल ही में गांधी जयंती के दौरान जो है ये दुनिया के सबसे बड़े राष्ट्रीय ध्वज का यहाँ पर उद्घाटन किया है। और अगर बात करते हैं तो ये जो तिरंगा झंडा है ये लेह की जो ज़ंस्कार पहाड़ियाँ हैं वहीं पर इसको स्थापित किया गया है, ये आपको ध्यान में रखना है। इसकी कुछ यहाँ पर जो मतलब कि इम्पोर्टेंट अपडेट्स है वो आप ध्यान रख लीजिएगा। इसकी लंबाई है 225 फीट, चौड़ाई 150 फीट और वजन 1400 किलोग्राम। और यहाँ पर ये झंडा जो है 37,500 वर्ग फुट क्षेत्र में को कवर करता है। इसको पूरा करने में उनचास दिन लगे। तो ये कुछ इसके जो है इम्पोर्टेंट जो डिटेल्स हैं वो ध्यान रख लीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपडेट यहाँ पर देखिएगा, किसने चेन्नई की सतत शहरी सेवाओं का समर्थन और इसे विश्व स्तरीय शहर में बदलने के लिए लगभग 150 मिलियन डॉलर के कार्यक्रम को मंजूरी दी है या ऋण को मंजूरी दी है? तो करेक्ट आंसर होगा वर्ल्ड बैंक। वर्ल्ड बैंक ने हाल ही में जो चेन्नई शहर है इसकी सतत शहरी सेवाओं का समर्थन करने, विश्व स्तरीय शहर के रूप में इसको विकसित करने के लिए हाल ही में ये 150 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है, ठीक है। यहाँ पर ऋण है ये, इतना आपको ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर देखिएगा, डेविड जूलियस और अर्डेम पटपोटियन को तापमान और स्पर्श के लिए रिसेप्टर्स की उनकी खोजों के लिए संयुक्त रूप से किस क्षेत्र में 2021 का नोबेल अवार्ड या नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया है?
तो आपका कई करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर फिजियोलॉजी या मेडिसिन। इसी क्षेत्र में हाल ही इन दोनों को संयुक्त रूप से यहाँ पर ये जो नोबल अवार्ड पुरस्कार है 2021 का वो दिया गया है। तो आपसे ध्यान रखना है, आपसे पूछा जाता है कि मेडिसिन या फिजियोलॉजी का जो 2021 का नोबेल प्राइज़ है वो किसे दिया गया है? तो डेविड जूलियस और एडम पटपोटियन को संयुक्त रूप से इस बार का ये पुरस्कार दिया गया है। किसके लिए दिया गया है? इनकी जो खोज थी इसको यहाँ पर जो किसके संबंध में थी, तापमान और स्पर्श के लिए रिसेप्टर्स की इनकी जो खोज थी, इसी के लिए इनको ये पुरस्कार दिया गया है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिएगा, केंद्रीय कानून और न्याय मंत्री किरण रिजिजू ने किस शहर में भारत के पहले मध्यस्थता केंद्र का उद्घाटन किया है? तो ये किया है अहमदाबाद गुजरात के अंदर। देखिए अहमदाबाद गुजरात के अंदर हाल ही में ये भारत का पहला खेल मध्यस्थता केंद्र का उद्घाटन किया गया है, ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिएगा, केंद्र प्रायोजित नमामि गंगे कार्यक्रम का आधिकारिक शुभंकर किसको घोषित किया गया है? करेक्ट आंसर होगा चाचा चौधरी को। एक कॉमिक्स करेक्टर है चाचा चौधरी, आपने काफ़ी सुना होगा इसके बारे में, ठीक है। तो इसी को हाल ही में यहाँ पर नमामि गंगे कार्यक्रम का आधिकारिक शुभंकर घोषित किया गया है। इस नमामि गंगे कार्यक्रम की अगर बात करते हैं तो गंगा, भारत सरकार ने गंगा नदी और उसकी सहायक नदियों के प्रदूषण को कम करने, उनके संरक्षण और पुनर्-, पुनरुद्धार के लिए बीस हजार करोड़ रुपए के कुल बजटीय परिव्यय के साथ जून 2014 में ये नमामि गंगे कार्यक्रम की शुरुआत की थी। तो ये ध्यान रखिएगा, इसकी शुरुआत कब हुई थी? जून 2014 में इसको शुरू किया गया था। गंगा नदी और इसकी जो सहायक नदी है उनके संरक्षण, उनके अंदर प्रदूषण उसको कम करने और उनके पुनरुद्धार के लिए। नेक्स्ट यहाँ देखिएगा, संयुक्त राष्ट्र ने अक्टूबर के पहले सोमवार को किस रूप में नामित किया है? तो करेक्ट आंसर होगा विश्व पर्यायवास दिवस। विश्व पर्यायवास दिवस को अब जो है अक्टूबर के पहले सोमवार को मनाया जाएगा। हाल ही ये मनाया गया है और संयुक्त राष्ट्र ने इसकी घोषणा की है, ठीक है, इतना आप ध्यान रखिए। नेक्स्ट यहाँ पर देखिएगा, किसको रेटिंग एजेंसी क्रिसिल ने क्रिसिल के नए एमडी और सीईओ के रूप में नामित किया है, नियुक्त किया है? इनका नाम है अमीश मेहता। तो आप ध्यान रखिएगा, जो क्रिसिल जो कि एक रेटिंग एजेंसी है, इसका नया जो सीईओ और एमडी चुना है अमित मेहता को, अमीश मेहता को चुना गया है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर 4 अक्टूबर को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो करेक्ट आंसर होगा विश्व पशु दिवस। विश्व पशु दिवस ये हर साल 4 अक्टूबर को मनाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट, 4 अक्टूबर से 10 अक्टूबर तक विश्व भर में कौन सा सप्ताह मनाया जाता है? तो करेक्ट आंसर होगा आपका विश्व अंतरिक्ष सप्ताह।
चार से और दस अक्टूबर के बीच में ये विश्व अंतरिक्ष सप्ताह के रूप में मनाया जाता है, इतना आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट, भारत और किस पड़ोसी देश के बीच संयुक्त युद्धाभ्यास मित्र शक्ति का आठवां संस्करण चार से और पंद्रह अक्टूबर 2021 तक अम्पारा में आयोजित किया जा रहा है? तो ये किया जा रहा है श्रीलंका के बीच। श्रीलंका और भारत के बीच का एक संयुक्त युद्धाभ्यास है जिसका नाम है मित्र शक्ति। क्या नाम है इसका? मित्र शक्ति। इसका ये आठवां संस्करण है इस बार, जो कि श्रीलंका का जो अम्पारा स्थान है वहीं पर चार से और पंद्रह अक्टूबर के बीच में आयोजन इसका किया जा रहा है। यहाँ अगर बात करते हैं तो इस युद्धाभ्यास जो मित्र शक्ति युद्धाभ्यास है, इसका आयोजन हर साल भारत और श्रीलंका के बीच में किया जाता है। इस बार ये इसका आठवां संस्करण है जिसमें भारत की तरफ से लगभग 120 जवान शामिल हो रहे हैं और इसमें भारत की सेना का जो नेतृत्व किया जा रहा है वो कर्नल प्रकाश कुमार के द्वारा किया जा रहा है। ये आपको ध्यान रखना है। इसका उद्देश्य क्या है? देश के भीतर होने वाले आतंकवाद के खतरे से निपटना और एक दूसरे के सैन्य अनुभवों को आपस में साझा करना इसका उद्देश्य है। नेक्स्ट देखिएगा, उत्तर प्रदेश सरकार ने हाल ही में किस अभिनेत्री को एक जिला एक उत्पाद यानी कि जो ओडीओपी योजना है यूपी की, उसका ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो करेक्ट आंसर होगा कंगना रनौत को। कंगना रनौत को हाल ही में जो यूपी की एक जिला एक उत्पाद योजना थी उत्तर प्रदेश सरकार की, उसका नया ब्रांड एम्बेसडर चुन लिया गया है। ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट, हाल ही में किस राज्य सरकार ने बोतलबंद पानी पर एक जनवरी 2022 से बैन लगाने की घोषणा कर दी है? करेक्ट आंसर होगा सिक्किम। देखिए, सिक्किम सरकार ने ये घोषणा की है कि 1 जनवरी 2022 से राज्य में कोई भी बोतल बंद पानी, जो सील पैक बोतल जो वाटर है, उसको यहाँ पर सेल नहीं कर सकेगा, उस पर कंप्लीटली बैन कर लगा दिया गया है। ये आप ध्यान रखिएगा। ये ऐसा कदम यहाँ पर उठाया गया इसलिए कि यहाँ पर कहना है कि जो पॉल्यूशन है उसको कम करना इसका मुख्य उद्देश्य है। नेक्स्ट, यहाँ पर निम्न में से किस राज्य में व्यापक रूप से उत्पादित किए जाने वाले चावल की एक खास किस्म वाडा कोलम को जीआई टैग दिया गया है? ये उत्पादित की जाती है महाराष्ट्र में। देखिए, यहाँ पर महाराष्ट्र का जो पालघर है वहीं पर ये चावल की एक खास किस्म है वाडा कोलम, इसको जीआई टैग प्रदान किया गया है। इस वाड़ा कोलम को यहाँ पर जो सामान्य भाषा में यहाँ पर लोकल जगह पर इनको जो है जीनी या झीनी चावल के नाम से भी जाना जाता है महाराष्ट्र में से। तो वहाँ के लोग इसको जो है सामान्यतः जीनी या झीनी चावल के नाम से जाना जाता है महाराष्ट्र में से, और वाड़ा कोलम इसका जो अन्य नाम है, इसको जीआई टैग दिया गया है। महाराष्ट्र के पालघर में ये उगाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट, भारतीय पुरुष टेबल टेनिस टीम ने 1 October 2021 को एशियाई टेबल टेनिस चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? इन्होंने जीता है कांस्य पदक। ये आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है। एशियाई टेबल टेनिस चैंपियनशिप में जो भारतीय पुरुष टेबल टेनिस टीम है इन्होंने कांस्य पदक जीता है। कौन सा? ब्रॉन्ज मेडल यानी कांस्य पदक। अब बात करते हैं जो आज की क्विज है आपके लिए, इसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना है। क्वेश्चन है कि निम्न में से किसे राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड 2021 प्रदान किया गया है? जो भी करेक्ट आंसर है नीचे आपको लिखना है कमेंट बॉक्स में। सो गाइस, ये थी आज की current affairs. होप आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। आज के इस वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।